यदि किसी का खाना खाने के बाद पेट फूल जाता है या पाने पीने के बाद पेट फूल जाता है या उसको ऐसा मैसूस होता है कि जैसे उसने जो खाया है जो पीया है वो छाती में रखा हुआ है यहां से नीचे ही नहीं जा रहा है उन लोगों को कैसे ठीक किया जाए आद इस विश्या पर हम बात करेंगे नमस्कार मित्रो वंदे मातरम जैसियारम जैगोमातागी आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल गोववर्दान आजवेद में हम यहां जो भी जानकारी आपके साथ साजा करते हैं उसको पहले परियोग करते हैं और परियोग करने पर हमें अच्छा रिजट मिलता है तो आपके साथ साजा करते हैं हमारा आज का वीचिया है लीवर के अंदर कोई भी विकार हो लीवर फैटी होगे हो लीवर सुरोसिस होगे हो लीवर पे गर्मी हो और लीवर कमजोर हो गया हो लीवर में इंफेक्शन हो गैस बनती हो अफारा होता हो खटी डगारे आती हो हाजमा ख्राब हो गया हो डाइजेशन सिस्टम जो होता है वो बिगड चुका हो कबज रहती हो या बार-बार दस्त होते हो इन सारी की सारी समश्याओं को आप आयरवेद की सिर्फ एक ओस्ति के साथ ठीक कर सकते हो बहुत सारी ओस्तियों का आपको सेवर नहीं करना है किसी भी अच्छी फारमेशी से जो भी अच्छी फारमेशी है किसी भी अच्छी फारमे योम फार्मेशी भी बनाती है वैदनाथ भी बनाती है डावर भी बनाती है पतंजली भी बनाती है और भी बहुत सारे फार्मेशियां जो आयरुवेद की हैं वो सब की सब पंच को बनाती है आप इसको गरम पानी के साथ या फिर आप इसको सहद के साथ जो है एक आदा आदा गजमत सुगे से भजन के बाद सेवन कर सकते हो इसका कोई दुस्प्रभाव कोई साइड एफैक्ट नहीं है फिर भी आप उसको अपने विवेक पर प्रयोग करें हमने जो प्रयोग किया है इसमें किसी परगार का कोई भी दुस प्रभाव नहीं देखने को मिला है और खास बात यह है कोई हमारे दुआरा इजात किया गया तैयार किया गया नुस्खा नहीं है आज से हजारों वस्तों पहले हमारे पूर वज़ोने, रिसी मुनियों ने चरक, वाड़वट, सुस्तूत जैसे महाग्याने रिशियों ने और भी जो हमारे आज़वेद के विशे सग्या हुए है उन सब की जो खोजे हैं वो खोजे हम आपके साथ साजा करते हैं हम उनको प्रियोग करते हैं, हमें रिजल्ट मिलता है तो आप लोग भी उनका लाब ले सको इसके लिए जो है हम उन जानकारियों को आपके साथ साजा करते हैं ऐसी जानकारी हम आगे भी आपके साथ साजा करते रहें और वो जानकारी आपको मिलती रहें उसके लिए जो है आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दवाले, नवस्कार